आपकी डेली लाइफ को बहुत ही आसान बनाने के लिए, आपके समय और धन की बचत करने के लिए, बहुत सारी प्रॉब्लम से आसानी से छुटकारा पाने के लिए बहुत ही अच्छे tips and tricks मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये जो मेरी पहली टिप है, ये है इस तरह की क्लॉक के बारे में। देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है हमारी जो क्लॉक होती है वो अचानक से चलना बंद कर देती है, रुक जाती है। वो इस वजह से कि इसकी जो बैटरी होती है वो ख़राब हो जाती है और घर में अगर उस समय कोई ये बैटरी मार्केट से लाने वाला नहीं है या रात हो चुकी है, तो इस सिचुएशन में आप क्या करें, आपके घर में जो रिमोट होते हैं ना टीवी वगैरह के, उनमें ये जो बैटरी होती है इसे आप निकाल लें। और आप देख रहे हैं कि ये जो बैटरी है छोटी है और पतली है, और जबकि क्लॉक में लगती है इस तरीके की थोड़ी मोटी वाली बड़ी बैटरी। अब आप सोच रहे होंगे कि इस पतली सी छोटी सी बैटरी से ये क्लॉक कैसे चलेगी? जी बिल्कुल चलेगी। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक छोटा सा टुकड़ा एल्युमिनियम फॉइल पेपर का लेना है। अब आप इसे गुड़मुड़ करके या रोल बनाकर इसका एक छोटा सा टुकड़ा ऐसे तैयार कर लें। अब आपको क्या करना है, देखिए आपको इसे जहाँ पर आप बैटरी लगाते हैं ना वहाँ पर ऐसे लगा देना है। और बस अब ये जो आपकी छोटी वाली बैटरी थी इसे लगा देना है। अब ये बैटरी अच्छे से फिट हो गई है, बिल्कुल भी गिरेगी नहीं बैटरी। और बस अब देखिए ये जो आपकी क्लॉक है ये चलने लगेगी। ये देखिए, तो बहुत ही अच्छी टिप है ना। इस तरीके से आप छोटी बैटरी का इस्तेमाल करते हुए अपनी क्लॉक को चला सकते हैं। तो बस अब इसका जो पीछे वाला हिस्सा है ये हम लगा देते हैं, तो हमारी घड़ी अच्छे से ये चलने लगी है। तो आपको ये टिप कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अब यहाँ पर ये जो मेरी सेकंड टिप है ये है सुई में धागा डालने के बारे में। अक्सर हमारे घर में जो हमारी दादी नानी वगैरह होती है उन्हें सुई में धागा डालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, तो आप उनको ये टिप ज़रूर बताएँ। देखिए सुई में धागा डालने से पहले आप क्या करेंगे, जो आपका धागा है ना उसके ऊपर आपको लगाना है टूथपेस्ट। कोई भी टूथपेस्ट आप ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना, बिल्कुल ज़रा सा सा टूथपेस्ट आप आगे की तरफ धागे पर लगा देंगे। देखिए मैंने बिल्कुल ज़रा सा टूथपेस्ट लिया है, ये भी बहुत ज़्यादा है, इससे भी कम ही लेना है। और आगे की तरफ इसे थोड़ा सा लगा दें और अब इसे आप ऐसे ही छोड़ दें दो तीन सेकंड के लिए। और उसके बाद ये जो धागा है ना, जब आप इसे सुई में डालेंगे तो ये इजीली आप डाल सकेंगे, क्योंकि धागा जो है वो थोड़ा सा आगे से हार्ड हो जाएगा और सुई में इजीली चला जाएगा। तो ये देखिए मैंने टूथपेस्ट लगाने के बाद धागे को कुछ सेकंड के लिए छोड़ दिया था और अब मैं इसे सुई में डाल रही हूँ और धागा जो है इजीली सुई में डल चुका है। तो इस टिप को आप भी ज़रूर फॉलो कीजिए, ये आपके बेहद काम आएगी। अब यहाँ पर जो मेरी नेक्स्ट टिप है वो है चींटियों के बारे में। देखिए अक्सर हमारे घर में गर्मियों के दिनों में काफ़ी चींटियाँ हो जाती हैं, लाल चींटी, काली चींटी।
जो कि बहुत परेशान करती हैं। कभी-कभी तो हमारे खाने पीने के सामान में भी हो जाती हैं और कभी-कभी बेड वगैरह पर भी चींटियाँ हो जाती हैं जो बच्चों को भी काट जाती हैं। तो चींटियों को दूर भगाने के लिए आपको एक बहुत अच्छी टिप बता रही हूँ। देखिए, आपको क्या करना है, आपको लेना है पुदीना। अगर फ्रेश पुदीना हो तो जहाँ भी आपके घर में चींटियाँ आती है वहाँ पर इस तरीके से आप पुदीने के पत्ते रख दीजिए। घर में जगह-जगह आप इस तरह पुदीने के पत्ते रख दें, इससे आपके घर में जो चींटियां हैं ना वो बिल्कुल नहीं आएंगी, क्योंकि चींटियों को पुदीने की स्मेल बिल्कुल पसंद नहीं होती है। अब अगर आपके पास फ्रेश पुदीना ना हो तो आपको क्या करना है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर समय हमारे घर में फ्रेश पुदीना हो, तो फ्रेश पुदीना ना हो तो आप सूखा पुदीना ले सकते हैं। मतलब जो पुदीना पाउडर होता है ना, उसे आप ले लें और जहाँ भी आपके घर में चींटियाँ बहुत ज़्यादा आती हैं वहाँ पर इसे स्प्रिंकल कर दीजिए और उस जगह से चींटियाँ बिल्कुल भाग जाएंगी। तो जब भी आपको ये प्रॉब्लम हो रही है कि बहुत ज़्यादा चींटियाँ घर में आ रही हैं तो आप पुदीने का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं इसी तरीके से अपने घर में चींटियों को भगाती हूँ, तो आप भी इस टिप को फॉलो करें। अगर आपको मेरे टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर आप ज़रूर करें। अब ये जो मेरी टिप है ये है हरी मिर्च के बारे में। देखिए, हरी मिर्च घरों में कम काम आती हैं। हम एक या दो हरी मिर्च को सब्जी में डालते हैं और बाकी की हरी मिर्च बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं। तो हरी मिर्च को लंबे समय तक स्टोर करने के लिए आपके साथ टिप शेयर कर रही हूँ। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो हरी मिर्च के जो डंठल हैं उन्हें तोड़ लेना है, मतलब डंठल को अलग निकाल दें। ये जो हरी मिर्च के डंठल हैं इन्हें भी फेंकना नहीं है, इनका क्या इस्तेमाल करना है वो भी आपको अभी मैं आगे बताने वाली हूँ। तो पहले यहाँ पर हम सारी हरी मिर्च के डंठल को निकाल देंगे और हरी मिर्च को आपको बिल्कुल धोना नहीं है, बस जैसे आप मार्केट से ख़रीद कर लाए हैं ना वैसे ही एक आपको पुराने कपड़े पर इन्हें पोंछ लेना है और इस तरह इनके डंठल निकाल देने हैं। देखिए, ये जो हरी मिर्च के डंठल हैं इन्हें मैं अलग रख देती हूँ और इनका हम क्या करेंगे वो मैं आपको बाद में बताऊँगी। अब यहाँ पर ये जो हरी मिर्च है ना, इन्हें लंबे समय तक स्टोर करने के लिए आप लेंगे एक कंटेनर और अब आपको इस कंटेनर के अंदर लगा देना है न्यूज़पेपर। और अब जो हरी मिर्च आपने डंठल तोड़ के तैयार की है ना, वो आपको इसके अंदर रख देनी है। अब आपको लेने हैं थोड़े से चावल के दाने और चावल के दाने कंटेनर के अंदर डाल दीजिए। इससे क्या होगा, जब भी हरी मिर्च में मॉइस्चर आएगा ना तो ये चावल के दाने उस मॉइस्चर को सोख लेंगे और आपकी जो हरी मिर्च है वो लंबे समय तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो आप ये चावल के दाने डाल दीजिए और इसके बाद एक न्यूज़पेपर का टुकड़ा और लेना है, ऊपर से आप इसे ढक दीजिए। और बस अब आप डब्बे का ढक्कन बंद कर दें और इन्हें रख दें फ्रिज के अंदर।
अब ये आपकी हरी मिर्च पूरे 20-25 दिन तक भी ख़राब नहीं होंगी, बहुत ही बढ़िया फ्रेश बनी रहेंगी। अब ये जो हरी मिर्च के डंठल बचे हैं, इनका एक बहुत ही अच्छा इस्तेमाल बता देती हूँ। अक्सर आप सभी इन्हें फेंक देते हैं, लेकिन ये टिप जानने के बाद आप इन्हें कभी नहीं फेंकेंगे। कोई भी एक पुराना डब्बा ले लें, तो ये जो मिठाई के डब्बे आते हैं मैंने वो लिया है, जिन्हें हम अक्सर ऐसे ही फेंक देते हैं। तो मैंने ये साफ़ करके रख लिया था पहले ही। इसमें हरी मिर्च के डंठल डाल दिए और इसमें पानी भर दिया। अब आप क्या करेंगे, इसका ढक्कन बंद करके इसे तीन चार दिन के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तीन चार दिन बाद इस पानी का कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा, इसमें हरी मिर्च के इन डंठलों की सारी प्रॉपर्टीज़ आ जाएंगी। फिर आप इस पानी को छान कर अपने पेड़ों की जड़ों में डालें, पेड़ों पर स्प्रे करें। इससे क्या होगा, आपके घर में जो भी पेड़ पौधे हैं उनमें जो भी कीड़े लग रहे हैं वो सब दूर हो जाएंगे और आपके पेड़ों की अच्छी ग्रोथ होगी। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें।